हर हर महादेव, जय श्री केदार। kedarnath yatra शुरू होते ही साथ ही साथ चार धाम यात्रा शुरू होने में अभी मात्र दो दिन हुए हैं। यहाँ पर मौतों का आंकड़ा एक बार फिर से शुरू हो गया है। साथ ही साथ आप सभी को बता दें, बिना दर्शनों के भी कई सारे यात्री लौट चुके हैं। जी हाँ, साथ ही साथ आप सभी को बता दें, kedarnath में मौसम ने ले ली है करवट, आज से मौसम है खराब। वहीं दर्शनों के लिए मंदिरों के बाहर बड़ी बड़ी लाइनें और कतारें देखने को मिल रही हैं। साथ ही साथ आप सभी को बता दें, उत्तराखंड प्रशासन ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने kedarnath धाम में कई सारे यहाँ पर यात्रियों को स्मगलिंग करते हुए पकड़ा है, यानी कि नशा करते हुए पकड़ा है। साथ ही आप सभी को बता दें, दर्शनों के लिए बहुत ही अच्छे सिस्टम से दर्शन किए जा रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह से श्रद्धालुओं का साथ दे रहा है। आप सभी को संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं, तो बने रहेगा वीडियो के अंत तक। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सब तक हमारे डेली अपडेट सबसे पहले पहुंच सके। आप सभी को बता दें, अगर आप kedarnath जी यात्रा पर आ रहे हैं तो आप सभी के लिए मौसम एक बार फिर से खराब हो चुका है। मौसम ने अपनी करवट बदल ली है। अगले चार से पाँच दिनों तक छुटपुट मौसम दोपहर के दो बजे के बाद खराब हो सकता है, तो इसीलिए अपने साथ गर्म कपड़ों को लेकर जाएं। और साथ ही आप सभी को ये भी बता दें कि रेनकोट अपने साथ जरूर रखें। वहीं आप सभी के लिए बड़ी खबर ये भी है कि कुछ लोगों को यहाँ पर नशा करते हुए पकड़ा गया है। पुलिस ने यहाँ पर, उत्तराखंड पुलिस ने चार लोगों को kedarnath धाम में नशा करते हुए पकड़ा है, स्मगलिंग नशा करते हुए पकड़ा है। मैंने आपको पहले ही वीडियो में कहा था कि kedarnath धाम में ढोंगी ज्यादा पहुंचे हैं और भक्त कम। साथ ही साथ आप सभी को ये भी बता दें कि बिना दर्शनों के लौट रहे हैं यात्री। जी हाँ, खबर कुछ इस प्रकार की है कि यमुनोत्री धाम नेशनल हाईवे पर एक बड़ा जाम लग गया, जिसके कारण यहाँ पर कई सारे श्रद्धालु बिना दर्शनों के लौट गए, जो कि बिना दर्शनों के चला गए कि वो गंगोत्री या फिर यमुनोत्री धाम, किसी भी धाम अपने दर्शनों के लिए नहीं गए। साथ ही आप सभी को बता दें, दर्शनों के लिए kedarnath मंदिर हो या फिर कोई भी मंदिर हो, बाबा बद्रीनाथ जी का मंदिर हो, लंबी लंबी लाइनें देखने को मिल रही हैं हर मंदिर में दर्शनों के लिए। सबसे अधिक जो बड़ी लाइन देखने को मिल रही है वो बाबा kedarnath धाम में देखने को मिल रही है। यहाँ पर प्रशासन का पूरा सहयोग है आने वाले यात्रियों के साथ। आप कुछ वीडियो क्लिप्स भी देख सकते हैं जिनमें आपको पूरी तरह से समझ भी आ जाएगा। साथ ही साथ आप सभी को बता दें, यात्रा शुरू होते ही डेथ्स का भी मामला आ गया है। यहाँ पर कई सारे श्रद्धालुओं को हृदय गति का रोग होने के कारण यहाँ पर उनकी डेथ्स हो गई हैं। आप सभी को बता दें, यमुनोत्री धाम पर दो श्रद्धालुओं की यात्रा शुरू होते ही मौत हो गई है। मौत का कारण यही है कि हृदय गति रुकने के कारण यहाँ पर इनकी मौत हो गई है। साथ ही साथ आप सभी को बता दें, दर्शन सिस्टम यही है कि देखिए, यात्रा क्राउड कम होने पर आप सभी को गर्भगृह में भी प्रवेश मिलेगा, हालांकि पहले भी मिल ही रहा है, तो आपको गर्भगृह में भी दर्शन देखने को मिलेंगे बाबा केदारनाथ धाम में। साथ ही साथ आप सभी श्रद्धालुओं के लिए ये भी बड़ी खबर है कि आज से बाबा बद्रीनाथ जी के कपाट भी खुल रहे हैं। आप सभी को बता दें, यात्रा पर आ रहे हैं तो इन बातों का जरूर खास ख्याल रखें। देखिए, नशा लेकर ना आए, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रशासन कड़ी से कड़ी सजा भी दे सकता है। kedarnath yatra, चार धाम यात्रा अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो वो जो लोग पकड़ा गए उन्होंने यही कहा कि हम पहली बार आ रहे हैं, ठीक है। तो साथ ही साथ ये भी इन बातों का जरूर ध्यान रखें, मौसम एकदम से बदल जाता है तो अपने साथ गर्म कपड़ों का, साथ ही साथ रेनकोट, अम्ब्रेला जैसी व्यवस्था जरूर रखें, जिससे कि आपको खराब मौसम में भी इन चीज़ों का एक फ़ायदा मिल सके। साथ ही साथ मंदिर परिसर में कुछ महंगाई है काफ़ी हद तक, जिससे कि यहाँ पर आप सभी को बता दें प्रशासन की तरफ से पूरी तैयारियां की गई है, पर यहाँ पर को जो होटल कारोबारी है उनका यही कहना है कि देखिए महंगाई इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर सामान जो पहुँचता है वो महंगाई से ही पहुँचता है। शाम को बाबा केदारनाथ मंदिर में प्रथम आरती का आयोजन भी किया गया। साथ ही आप सभी श्रद्धालुओं को बता दें, यात्रा पर आने वाले श्रद्धालुओं के लिए एडवाइजरी को जारी करते हुए यही कहा गया कि देखिए लाइन और डिसिप्लिन बनाए रखें। अगर अपनी गाड़ी से आप ट्रैवल कर रहे हैं तो देखिए आप कहीं भी ओवरटेक मत करें। भैरवनाथ मंदिर के भी कपाट खुल गए हैं। साथ ही आप सभी को बता दें, जो आप सभी के लिए सबसे बड़ी जानकारी है, मंदिर में देर रात तक भी बड़ी बड़ी लाइनें देखने को मिली। भंडारे वाले पूरी तरह से सहायता में लगे हुए श्रद्धालु के। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, साथ ही चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। जय श्री केदारनाथ जी।